चलिए यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे थर्टी के वी ओल्ड आपका कितना दिया हुआ, थर्टी थ्री किसके लिए आपका प्राइमरी साइड में, और यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया, थर्टी लिखा हुआ था, गलत था। थर्टी थ्री के वी आपका क्या होगा, टू ट्वेंटी का, two twenty by thirty three, यानी आपका E two by E one. E two आपका क्या है, सेकेंडरी साइड का वोल्टेज, और ई वन क्या है आपका प्राइमरी साइड का वोल्टेज, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग ई वन निकालना चाहें तो ई वन की वैल्यू कितना निकल जाएगा, ई वन की वैल्यू हो जाएगा आपका ई टू बाई के, तो ई टू कितना टू ट्वेंटी और आपका ई वन कितना, सॉरी ई वन तो कैलकुलेट कर रहे हैं, के की वैल्यू कितना, के की वैल्यू आपका ट्वेंटी बाई थ्री, तो ट्वेंटी बाई थ्री की जगह थ्री ऊपर, और यहाँ से ई वन की वैल्यू निकल जाएगी। थर्टी थ्री के भी क्या निकला आपका ई वन की वैल्यू, और ये जो ई वन निकला ध्यान से देखिए ये कौन सा निकला, न्यू आपका ई वन निकला। अब बोलिएगा आप तो ई वन न्यू जो वैल्यू था वो तो हम लोग माने हुए हैं कितना, टू ट्वेंटी के वी क्या है आपका, ये आपका टू ट्वेंटी के वी न्यू वैल्यू हम लोग माने हुए हैं वोल्टेज की, लेकिन ये थर्टी थ्री कहाँ के वी कहाँ से न्यू आ गया, तो ये आप ध्यान से देखिए कि ये जो टू ट्वेंटी के वी दिया हुआ कहाँ पर का दिया हुआ है, ट्रांसमिशन लाइन के लिए दिया हुआ है, यानी ये ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी साइड का न्यू वैल्यू है। इसी न्यू वैल्यू को यदि प्राइमरी साइड हमको कंसीडर करना है तो क्या करना होगा, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो लेना होगा, और आपकी जो वैल्यू कैलकुलेट करके आएगी वो कितना आएगा, थर्टी थ्री के वी आएगा, और ये जो वैल्यू होगी वो न्यू वैल्यू होगी। यदि प्राइमरी साइड सेकेंडरी साइड टू ट्वेंटी के वी है तो उसी न्यू वैल्यू को जब आप प्राइमरी साइड शिफ्ट कीजिएगा तो उसकी वैल्यू कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री के वी हो जाएगा। आप बोलिए क्यों किया, क्योंकि ट्रांसफार्मर है ये, ट्रांसफार्मर का मतलब इसका सेकेंडरी अलग प्राइमरी अलग होता है, यानी आपका इलेक्ट्रिकल कोई कनेक्शन नहीं होता है, दोनों मैग्नेटिकली कपल होता है ट्रांसफार्मर में। तो जब सेकेंडरी का जो वोल्टेज रेटिंग है वो प्राइमरी की वोल्टेज रेटिंग नहीं होगी, क्योंकि दोनों के बीच में कोई इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं होता। यदि हमको सेकेंडरी से उठाकर प्राइमरी में लाना, ये सेकेंडरी के लिए वोल्टेज दिया हुआ, और पावर जो है वो तो सबके लिए कॉमन है, सब जगह पर पावर चेंज नहीं होता है, लेकिन इसी 220 केवी को ट्रांसमिशन लाइन का जो वोल्टेज न्यू आपका वोल्टेज दिया हुआ है, इसको आप प्राइमरी साइड में वैलिड करना चाहते हैं, ट्रांसफार्मर ये जनरेटर साइड में वैलिड करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, उसको उठाकर प्राइमरी साइड लाना होगा, और प्राइमरी साइड लाने के लिए ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो कंसीडर करना होगा। तो यहाँ से E1 की वैल्यू निकली और ये जो वोल्टेज निकली वो न्यू वोल्टेज है 33 केवी। इसी को आप उठा के सेकेंडरी साइड कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, फिर से 220 केवी आ जाएगा। तो ये आपकी वैल्यू निकल गई। अब per unit impedance of new reactance हम निकाल लेंगे कहाँ पर का, प्राइमरी और ट्रांसमिशन लाइन प्राइमरी साइड का। तो आपका 15% आपका दिया हुआ 50 बाई हंड्रेड हो गया आपका, और 100 आपका एम वी ए रेटिंग दिया हुआ है ट्रांसमिशन या पावर ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर का बोल दीजिए, प्राइमरी सेकेंडरी या ट्रांसमिशन सब के लिए कॉमन, 100 बाई आपका जो वोल्टेज वैल्यू थर्टी थी, थर्टी थ्री, थर्टी यहाँ पर रख दीजिएगा, बाकी थर्टी थ्री आप वोल्टेज की वैल्यू आपका न्यू और ओल्ड दोनों आपका सेम आ गया तो वो वैल्यू रख दिए। और आपका कैलकुलेशन करने के बाद जो इम्पिडेंस की वैल्यू होगी वो कितना होगा, 0.5 आएगा, ठीक है। तो ये हम लोग कहाँ पर निकाल लिया, प्राइमरी साइड में निकाल लिया आपका ट्रांसफार्मर के प्राइमरी साइड में हम लोग निकाल लिया पर यूनिट वैल्यू रिएक्टेंस की न्यू रिएक्टेंस, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करने जा रहे हैं, जनरेटर का रिएक्टेंस वैल्यू निकालने जा रहे हैं per unit reactance new value, यानी आपका 100 एम वी और 220 के वी ए पर निकालना चाह रहे हैं। तो आपका के वी ओल्ड कितना होगा, के वी ओल्ड जनरेटर का दिया हुआ है फोर्टी एम वी ए, तो फोर्टी रख दिया। आपका के वी ए न्यू कितना दिया हुआ है, पच्चीस, तो आपका के अच्छा K V A new, K V A new कितना मान दिया हुआ है क्वेश्चन में, हंड्रेड, तो हंड्रेड। के वी ओल्ड कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी फाइव के वी ए, ठीक है। के वी ओल्ड कितना दिया हुआ है आपका, ट्वेंटी फाइव के वी ए। यहाँ पर अच्छा यहाँ क्वेश्चन में दूसरा दिया है, एक मिनट।